हाय एवरीवन, तो कैसे हो आप लोग यार? Please let me know in the comment section. This is Prem. आज के इस वीडियो में हम Class 8 NCERT Science के chapter number 17 stars and the solar system का Part 3 पढ़ने वाले हैं। हमें Part 3 स्टार्ट करना है The Solar System से। इसका मतलब यह है कि आज के इस वीडियो में हम Solar System के बारे में डिटेल्ड स्टडी करने वाले हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमारे आसमान में Solar System एक्चुअली होता क्या है। हम केवल जानते हैं कि जो प्लैनेट्स हैं वो मिलाकर Solar System बन जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। प्लैनेट्स के अलावा हमारे आसमान में और भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे एस्टेरॉइड्स हो गया, कॉमेट्स हो गया, मेटीरॉइड्स हो गया। तो इन सब का काम क्या होता है, ये सारी चीजें होती क्या हैं, इन सभी के बारे में डिटेल्ड स्टडी करेंगे हम इस वीडियो में। बट इसके पहले मैं आपको बता दूं कि हमने ऑलरेडी इस चैप्टर का Part 1 एंड Part 2 दोनों अपलोड कर रखा है। Part 1 में हमने पढ़ा था कि मून क्या होता है, एक्चुअली हमारे अर्थ से ये जो प्यारा सा चांद दिखाई देता है वो क्यों दिखाई देता है, क्या है, सारी चीजें हमने मून के बारे में पढ़ी थी। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो ऊपर इंफॉर्मेशन बटन है, वहां पर जाओ, क्लिक करो, वीडियो को देखो। Now Part 2, Part 2 में हमने तारों के बारे में पढ़ा, Stars के बारे में पढ़ा कि Stars क्या होते हैं, हमें अपने अर्थ से ये Stars इतने छोटे-छोटे क्यों दिखाई देते हैं, इन सारी चीजों को हमने Part 2 में पढ़ा है। अगर आपने Part 2 की वीडियो नहीं देखी तो वो भी आपको इंफॉर्मेशन बटन पर मिल जाएगी, क्लिक करो और Part 2 की भी वीडियो जरूर देखो। नाउ Part 3 को स्टार्ट करने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए मेरे पास है। क्या है, आपको पता है बेटा कि आपके एग्जाम मार्च से स्टार्ट है। ज्यादातर स्कूल में जो एग्जाम्स है वो मार्च से स्टार्ट है, but due to this pandemic हमने अच्छे से क्लासेस अटेंड नहीं किया, जिसकी वजह से हमारे Class 8 के बेसिक्स ना क्लियर नहीं है। मैं आपको बता दूं, Class 8 एक ऐसी क्लास होती है ना बेटा जिसमें आपको एक-एक चीज अच्छे से समझनी चाहिए ताकि आप क्लास 9th, 10th, 11th, 12th में ना उन्हीं बेसिक्स का यूज करके अपनी पढ़ाई को बहुत स्मूथली कंटिन्यू कर पाओ। इसलिए आपके Class 8 की पढ़ाई इतनी सी भी डिस्टर्ब ना हो, हमने last month revision batch start करा है। यस, हमने Class 8 के लिए आखिरी महीने में English, Science एंड मैथमेटिक्स के फुल रिवीजन के लिए एक रिवीजन बैच स्टार्ट करा है। इस रिवीजन बैच के लिए मैं केवल एक कहूंगा, सबसे सस्ता और सबसे अच्छा। इस रिवीजन बैच में आपको daily live classes, daily doubt session, revision notes, important question and answers, NCERT solutions, Menti quizzes, daily assignments, weekly test, ऐसी बहुत सारी फैसिलिटीज हैं जो बड़ी-बड़ी कंपनियां आपसे मोटा पैसा चार्ज करके लेती हैं। This is only for you बेटा, ये उनके लिए है जो ऐसी जगह पर रहते हैं जहां पर ट्यूटर्स नहीं है, जहां पर इंग्लिश मीडियम में पढ़ाने वाले टीचर्स नहीं है। ये कोर्स उन बच्चों के लिए है जो थोड़ा सा फाइनेंशियली वीक है और जो महंगे महंगे कोर्स को नहीं खरीद सकते हैं। अगर आप भी इस रिवीजन बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको एक लिंक दूंगा, ज्वाइन बैच करके लिंक पर क्लिक करो, आप सीधा बैच पर चले जाओगे। लेकिन इसके लिए आपको प्ले स्टोर से educational hikes एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत है बेटा। अभी अपने फोन को ओपन करो, प्ले स्टोर पर जाओ, educational hikes एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, इंस्टॉल करो। उसी एप्लीकेशन में आपको ये रिवीजन कोर्स मिलेगा। ये रिवीजन कोर्स रियली इतना हेल्पफुल होने वाला है आपके लिए कि आपने कभी सोचा नहीं होगा बेटा। सो, मिलते हैं अपनी लाइव क्लासेस में। आई होप आप सभी ज्वाइन करोगे इस क्लासेस को। सो, कंटिन्यू करते हैं आज के चैप्टर नंबर 17 के Part 3 The Solar System से। Yes, hi everyone, welcome back to Educational Hix, this is Prem. आज की इस वीडियो में हम Class 8 NCERT Science के चैप्टर नंबर 17 Stars and the Solar System का पार्ट थर्ड पढ़ने वाले हैं। आज के पार्ट थर्ड में हम Solar System के बारे में पढ़ेंगे। इसके पहले के जो दोनों पार्ट्स हैं वो हमने ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं, जैसा मैंने आपको इंट्रोडक्शन में ऑलरेडी बता रखा है, तो उन वीडियोस को मेक श्योर जाके जरूर देखो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों वीडियो की लिंक मिल जाएगी। Okay, let's start from part 3। Part 3 हम पढ़ेंगे Solar System के बारे में। Solar System के बारे में आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, यस सर, लेकिन कुछ भी पता नहीं है, यस सर। आज हम इस टॉपिक के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, yes sir. So let's start. The sun and the celestial bodies which revolve around it form the solar system. अब देखो Solar System मिलके किस किस चीज से मिलके बना हुआ है Solar System। पहला हमारा सन, और सन के अगल बगल जितनी भी चीजें रिवॉल्व करती हैं, सन के अगल बगल जितनी भी चीजें चक्कर लगाती हैं, वो सभी चीजें मिलके Solar System बनाती हैं। जैसे हमारा अर्थ, हमारा अर्थ भी सन के चारों चक्कर लगाता है, पता है आपको। It consist of large number of bodies such as planets, comets, asteroids and meteors. मैंने आपको बताया Solar System में बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी चीजें सन के अगल बगल रिवॉल्व करती हैं। उनमें से प्लैनेट्स हो गया हमारा, जैसे अर्थ एक प्लैनेट है और सूरज के चारों चक्कर लगाता है, ये आपको पता है। कॉमेट्स, कॉमेट्स आपने एक नाम सुना होगा, हैलीस कॉमेट। देखो कॉमेट का हिंदी मीनिंग होता है ध्रुमकेतु, धूमकेतु या ध्रुमकेतु ऐसे ही कुछ हिंदी में उसे बोलते हैं। ये धूमकेतु तारा हर 75 या 76 ईयर्स बाद दिखाई देता है। मतलब हम इंसान ना इस कॉमेट को, हेलिस कॉमेट जो होता है, कॉमेट वैसे बहुत टाइप के होते हैं। कॉमेट मतलब होता क्या है, बहुत ही सिंपल सी चीज है, आ, कोई पत्थर जिसमें बर्फ, पत्थर, गैसेस, बहुत सारी चीजें मिलकर कॉमेट्स बनती हैं, ठीक है। तो यार ये जो कॉमेट है ना, ये हमें एक इंसान की लाइफ में केवल दो बार दिखाई देता है, क्योंकि ये कॉमेट हमें धरती से 75 या 76 साल बाद एक बार दिखाई देता है, ठीक है। तो ये हो गई, प्लैनेट्स हो गया, कॉमेट हो गया, एस्टेरॉइड्स, एस्टेरॉइड्स मतलब बड़े-बड़े पत्थर, मेटियोर्स, मेटियोर्स मतलब छोटे-छोटे पत्थर जो स्पेस में पाए जाते हैं, ये सभी चीजें मिलकर Solar System बनाती हैं। अब देखो आपके माइंड में एक क्वेश्चन जरूर आ रहा होगा कि भैया ये सारी चीजें सन के अगल-बगल क्यों रिवॉल्व करती हैं? तो इसलिए क्योंकि the gravitational attraction between the sun and these objects keeps them revolving around it. अब देखो जैसे हमारा अर्थ है, अगर हम अर्थ से कोई चीज ऊपर फेंके तो वो नीचे आ जाती है। क्यों? क्योंकि अर्थ हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स से उस चीज को नीचे अपनी तरफ खींच लेता है। बिल्कुल ऐसा ही सन के साथ है, सन के पास भी अपनी ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, अपनी ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन की शक्ति होती है। अब ये जो सन होता है ना, अपनी ग्रेविटेशनल पावर से जितनी भी चीजें उसके अगल-बगल हैं, जितने भी प्लैनेट्स हैं, जितने भी कॉमेट्स हैं, जितने भी एस्टेरॉइड्स हैं, मेटियोर्स हैं, इन सभी चीजों को सन अपने अगल-बगल घुमाता है। और क्यों घुमाता है? ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन की वजह से। समझ में आया? आगे बढ़ते हैं। द अर्थ, आपको पता है धरती जहां पर हम रहते हैं, also revolves around the sun. आपको यह भी पता होगा ये धरती सूरज के चारों चक्कर लगाती है, तभी तो हमारे यहाँ पर कभी ठंडी होती है, कभी बरसात होती है, कभी गर्मी पड़ती है। ये क्यों होता है? ये due to revolution of the earth. Earth sun के जो चारों चक्कर लगाती है ना, इसी वजह से अर्थ पर अलग-अलग सीजन चेंज होते हैं, ठीक है। तो आपको यह भी पता होना चाहिए कि जो हमारा अर्थ है वो सन के चारों चक्कर लगाता है। It is a member of the solar system. बहुत ही सिंपल सी बात है, जो भी चीज सन के चारों चक्कर लगाती है हम उसे कहते हैं Solar System. तो बिल्कुल ऐसे ही अर्थ भी हमारा एक मेंबर है Solar System का। इसको हम प्लेनेट कहते हैं, ग्रह कहते हैं। आपको पता है earth is our planet, earth is a blue planet. Earth को ब्लू प्लेनेट भी कहते हैं लोग। क्यों? क्योंकि स्पेस से ये जो अर्थ है वो इतना ज्यादा पानी है हमारे अर्थ पर कि ब्लू ब्लू कलर का दिखता है, इसलिए हम अर्थ को प्लेनेट तो कहते ही है, कभी-कभी ब्लू प्लेनेट भी कहते हैं, याद रखना इसे, ठीक है। There are 7 other planets that revolve around the sun. अब देखो अर्थ के अलावा 7 और भी प्लैनेट्स हैं जो सन के चारों ओर घूमती रहती हैं। अब देखो उनका नाम क्या है, टोटल 8 प्लैनेट्स हैं। देखो आपको पता है कि 9 प्लैनेट होते थे Solar System में, अभी क्या किया गया है, प्लूटो को काट दिया गया है। प्लूटो अब हमारा Solar System का मेंबर नहीं रह गया है। ऐसा क्यों है मैं बताऊंगा आपको, बट पहले इसके पहले आप ये जान लो कि जो टोटल 8 प्लैनेट्स हैं हमारे पास, ठीक है, उनका यहां पर ऑर्डर दिया गया है कि उनकी डिस्टेंस कितनी दूरी है सन से, इस अकॉर्डिंग यहां पर नाम लिखा गया है। मतलब देखो सन के सबसे ज्यादा पास है मरकरी, उसके बाद है वीनस, फिर है अर्थ, फिर है मार्स, फिर है जुपिटर, फिर सैटर्न, फिर यूरेनस एंड नेपच्यून। मतलब सन के सबसे ज्यादा पास कौन है, मरकरी है, फिर उसके बाद वीनस है, फिर थर्ड नंबर पर हमारा अर्थ है, फोर्थ नंबर पर मार्स, फिफ्थ नंबर पर जुपिटर, सिक्स्थ नंबर पर सैटर्न, सेवेंथ नंबर पर यूरेनस और एट्थ नंबर पर सबसे दूर सन से कौन सा प्लेनेट है, ये नेपच्यून प्लेनेट। तो यहां पर सारी प्लैनेट्स के नेम दिए हैं और कैसे कैसे नेम दिए गए हैं, उनके डिस्टेंस के अकॉर्डिंग। मतलब सन से सबसे ज्यादा नजदीक मरकरी है तो सबसे पहले मरकरी है, फिर वीनस, फिर अर्थ, फिर मार्स, फिर जुपिटर, फिर Saturn, Uranus and Neptune. I hope आपको ये तो पता चल गया होगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है बेटा, बिल्कुल नहीं होगी। चलो आगे देखते हैं, आगे नेक्स्ट पेज पर क्या है, ये देखो यहां पर आपको पूरा Solar System का व्यू दिया गया है। आप यहां पर देख पा रहे हो सन के सबसे ज्यादा नजदीक मरकरी है, फिर दूसरे नंबर पर वीनस है, फिर तीसरे नंबर पर हमारा अर्थ है, चौथे नंबर पर मार्स है, मार्स के बाद पांचवें नंबर पर जुपिटर, फिर सैटर्न, फिर सातवें नंबर पर यूरेनस और सन से सबसे ज्यादा दूर और आठवें नंबर पर जो प्लेनेट है वो है नेपच्यून। तो यहां पर ये जो Solar System है ये आप देख पा रहे हो और ये देख रहे हो ये जो रास्ता है ये सभी प्लेनेट का अपना रास्ता है। जैसे अर्थ, अर्थ का भी ये जो रास्ता है, ये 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 रास्ता दिख रहा है आपको, ये इस रास्ते को हम क्या कहते हैं, ऑर्बिट कहते हैं। क्या कहते हैं, ऑर्बिट कहते हैं। ये सारे प्लैनेट्स अपने अपने ऑर्बिट में सन के चारों चक्कर लगाते हैं। जैसे सैटर्न का जो ऑर्बिट है वो ये है, सैटर्न केवल इस रास्ते पर चलता है और इस रास्ते से वो सूरज के चारों चक्कर लगा लेता है। ऐसे हमारा यूरेनस है, यूरेनस इस रास्ते पर चलता है और इस रास्ते को कहते क्या है, याद रहेगा ना, ऑर्बिट। क्या कहते हैं, ऑर्बिट। याद रहेगा, बिल्कुल याद रहेगा मेरी जान। चलो नीचे देख लेते हैं, फिगर 17.17 आपको दिखा रहा है Schematic view of the solar system. यहां पर Solar System कैसा दिखता है वो यहां पर दिखाया गया है, आप देख लो। आई होप कोई दिक्कत नहीं होगी। टकलू बूझो, टकलू बूझो, ये क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है कि I have read that there are 9 planets in the solar system. बूझो पूछ रहा है कि भैया हमने पढ़ा है कि Solar System में तो 9 प्लैनेट्स होते हैं, आप बता रहे हो कि Solar System में केवल 8 प्लैनेट्स होते हैं, लास्ट वाला प्लैनेट प्लूटो कहां गया? चलो तो प्लूटो के बारे में भी बात कर लेते हैं कि प्लूटो अब हमारे Solar System का मेंबर क्यों नहीं है। चलो देखो, did you know, क्या तुम जानते हो कि 2006 तक हमारे Solar System में 9 प्लैनेट्स हुआ करते थे। 2006 तक हमारे Solar System में 9 प्लैनेट्स हुआ करते थे। प्लूटो सबसे दूर वाला प्लेनेट था सन से। अभी सन से जो सबसे दूर वाला प्लेनेट है वो है नेपच्यून। लेकिन 2006 तक ना हमारे Solar System में 9 प्लैनेट्स हुआ करते थे और प्लूटो इस Solar System का सबसे दूर वाला प्लेनेट हुआ करता था। लेकिन हुआ क्या, 2006 में इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन, ये एक ऐसा यूनियन है, एक ऐसा समूह है जिसमें अलग-अलग देश के एस्ट्रोनॉमर्स, एस्ट्रोनॉमर्स का मतलब जानते हो ना, जो स्पेस के बारे में पढ़ाई करते हैं, जो सन, मून, अ, और Stars, इन सारी चीजों के बारे में जो स्टडी करते हैं उनको एस्ट्रोनॉमर्स कहते हैं। तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन क्या है, ये अलग-अलग देश के एस्ट्रोनॉमर्स इस यूनियन में मिले हुए हैं। भारत भी इस यूनियन का हिस्सा है। भारत के भी कई साइंटिस्ट, कई एस्ट्रोनॉमर्स इस इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन में मिले हुए हैं, इसका हिस्सा है। तो हुआ क्या 2006 में कि जो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन था ना, इसने प्लेनेट की एक नई डिफिनीशन निकाल दी। इसने कहा कि प्लेनेट केवल वही हो सकता है जो सन के चारों चक्कर लगाए, पहली चीज। दूसरी चीज इसने कहा कि प्लेनेट वही, ये देखो ये प्लेनेट है, ये हमारा सन है, तो भैया प्लेनेट वही है जो सन के चारों चक्कर लगाए, पहली बात कही इन्होंने। दूसरी बात इन्होंने कही भैया प्लेनेट वही है जो सन का चक्कर लगाए लेकिन अपने ऑर्बिट में, अपने रास्ते पर चलकर अगर ये प्लेनेट सूरज के चारों चक्कर लगा रहा है। ऑर्बिट का मतलब बेटा मैंने अभी आपको बताया था, कुछ देर पहले मैंने ऑर्बिट का मतलब बताया था। ये रास्ता देख रहे हो ना, ये गोला गोला जो रास्ता है, ये हर प्लेनेट का अपना एक रास्ता होता है। जैसे नेपच्यून का ये देखो, इसी रास्ते को हम ऑर्बिट का नाम देते हैं, ठीक है। तो कहा क्या गया, कहा लोगों ने, astronomical, uh, sorry international astronomical union के लोगों ने कहा कि भैया प्लेनेट वही है जो सूरज के चारों चक्कर लगाता है, सबसे पहली बात। दूसरी बात, प्लेनेट वही है जो सन के चारों चक्कर लगाता तो है, लेकिन अपने ऑर्बिट पर, अपने रास्ते पर अगर कोई प्लेनेट चल के सूरज के चारों चक्कर लगा रहा है तब हम इसे प्लेनेट कहेंगे। अब भाई तीसरी ऐसी बात कह दी इन्होंने जो प्लूटो नहीं करता। इन्होंने कहा कि प्लेनेट वही कहा जाएगा जो अपने ऑर्बिट में, अपने रास्ते में आने वाली हर छोटी बड़ी पत्थर या कोई भी चीज हो उसको हटा के ये सन के चारों चक्कर अगर लगा लेता है तब तो हम कहेंगे कि भैया ये प्लेनेट है। और अगर कोई चीज अपने रास्ते में आने वाली चीजों को हटा नहीं पाता है, जैसे देखो अगर ये सन है और सन का ये बहुत बड़ा सा ऑर्बिट है जिसपे प्लूटो सन के चारों चक्कर लगाता है। आपको पता है कि सन के अगल-बगल बहुत सारे ऑर्बिट हैं, जैसे मरकरी का ऑर्बिट, वीनस का ऑर्बिट, ऐसे ही प्लूटो का भी एक ऑर्बिट है, एक अपना रास्ता है। तो जो प्लूटो है ना वो रिवॉल्व तो करता है, लेकिन, लेकिन जितनी भी छोटी बड़ी चीजें इसके रास्ते में आती है ना, इससे टकरा कर ये यहीं रुक जाता है, पूरा चक्कर सन का नहीं लगा पाता। और इसी वजह से अब जो प्लूटो है ना is no longer a planet of the solar system. Got it? Let us know about some members of the solar family. अब देखो हमारे पास जितने भी 8 प्लैनेट्स हैं और इसके अलावा Solar System में और जितनी भी चीजें हैं उनके बारे में हम एक-एक करके पढ़ेंगे। Solar System की जो सबसे पहली चीज है वो सन। भैया सन ना हो तो Solar System बनेगा ही नहीं। सन क्या है? The sun is the nearest star from us. Sun जो है एक स्टार है, हमने ऑलरेडी इस चैप्टर में पढ़ लिया है। सन हमारी धरती से सबसे नजदीकी स्टार है। सन के बाद जो दूसरा स्टार हमारे अर्थ से सबसे ज्यादा नजदीक है वो है अल्फा सेंटोरी। अल्फा सेंटोरी ये अर्थ से सन के बाद दूसरा सबसे नियरेस्ट स्टार है। तो सन हमारा सबसे पहला सबसे नियरेस्ट स्टार हमारे अर्थ से है, समझ गए। सन बहुत ज्यादा, अ, क्या, क्या इमिट करता है? It is continuously emitting huge amounts of what? Heat and light. आपको पता है जो सूरज है वो बहुत ज्यादा गर्मी और बहुत ज्यादा प्रकाश प्लैनेट्स को देता है। जैसे हम, हम अर्थ वाले सुबह सुबह हमें सूरज की लाइट पड़ती है, सुबह सुबह हमें, अ, अगर ठंड में हम रहते हैं तो भैया जब सूरज की किरणें निकलती हैं तो हम बाहर चले जाते हैं ताकि हमें थोड़ी सी गर्मी लग सके। तो ये जो सन है ना, ये बहुत बड़ा एक सोर्स है हीट का और लाइट का, ठीक है। The sun is the source of almost all energy on the earth. हमारे अर्थ पर जितनी भी एनर्जी जिससे हमें गर्मी मिलती है और जिससे हमें लाइट मिलती है, सन हमारा इसका एक मेन सोर्स है।
आपको पता है आजकल हमारे घरों में सोलर पैनल लग गए हैं, सोलर कुकर आने लगा है जिससे हम खाना बना सकते हैं। तो ज्यादातर जितनी भी गर्मी और जितनी भी लाइट हमें मिलती है वो सन से ही मिलती है। और केवल अर्थ की बात नहीं हो रही है बेटा, in fact the sun is the main source of heat and light for all the planets. Earth के अलावा भी जितने भी हमारे पास सात और प्लैनेट्स हैं, उनका भी, उन प्लैनेट्स में भी जो गर्मी पहुंचती है और जो लाइट पहुंचती है वो सन के द्वारा ही पहुंचती है। Sun is the main source of heat and light for all the planets including Earth. Earth को मिलाकर भी हीट और लाइट ये जो सन है वो सभी प्लैनेट्स को देता है। अब नाउ प्लैनेट्स क्या होते हैं? देखो, प्लैनेट्स लुक लाइक Stars. ये जो प्लैनेट्स हैं, ये जो ग्रह हैं, कौन-कौन से प्लैनेट्स हैं हमारे Solar System में? Mercury, Venus, Earth, Mars, Saturn, Neptune, Uranus, ये सब प्लैनेट्स हैं। जुपिटर, ये सब प्लैनेट्स हैं। अब देखो प्लैनेट्स क्या होता है? The planets looks like stars. ये प्लैनेट्स ना हमें तारों की तरह दिखते हैं। अगर आप आसमान में देखोगे ना तो आपको कुछ ऐसी भी चीजें दिखती है जो बहुत ज्यादा चमकती नहीं है, वो प्लैनेट्स होती हैं। ये हमें दिखता तो Stars के जैसे ही है, लेकिन but they do not have light of their own. लेकिन इन प्लैनेट्स के पास अपनी खुद की लाइट नहीं होती है। They merely reflect the sunlight that falls on them. देखो ये जो प्लैनेट है ना, ये इनके पास खुद की लाइट तो होती नहीं है। जैसे अर्थ, अर्थ के पास क्या खुद की लाइट है क्या? नहीं। अगर अर्थ के पास खुद की लाइट होती तो रात में अंधेरा नहीं रहता, रात में भी उजाला रहता हमारे पास, हमारे प्लेनेट पर, हमारे ग्रह पर, ठीक है। अच्छा, अगर मैं अब तुमसे पूछूं कि क्या तुम प्लैनेट्स और Stars में डिफरेंस बता सकते हो, तो क्या तुम बता पाओगे? बिल्कुल बता पाओगे मेरी जान। क्यों? क्योंकि planets do not have their, have their own light. Planets के पास अपनी लाइट नहीं होती है, और Stars के पास क्या होती है? Have their own light. Stars के पास खुद की अपनी लाइट होती है और इसलिए ये जो Stars हैं ये चमकते हैं। तो दोनों में डिफरेंस क्या है? प्लैनेट्स के पास खुद की लाइट नहीं होती है और Stars के पास खुद की लाइट होती है। बहुत ही सिंपल सी चीज है। The simplest method of identifying planets from stars is that stars twinkle whereas planets do not. बहुत ही सिंपल सी चीज है कि भैया जो तारे हैं हमारे, जो हमारे Stars हैं वो चमकते हैं और प्लैनेट्स चमकते नहीं हैं। मतलब हमें ना धरती से प्लैनेट्स दिखाई तो नहीं देंगे। मतलब ऐसा नहीं है कि आप अपने आसमान में देखोगे और बता दोगे कि वो देखो वो जुपिटर, वो देखो वो मार्स, वो देखो वो नेपच्यून, ऐसा नहीं है, ऐसा आप नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि प्लैनेट्स के पास अपनी लाइट तो होती ही नहीं है, तो तुम अर्थ से कैसे देखोगे उन्हें? नहीं देख पाओगे, केवल तुम Stars को देख पाओगे, ठीक है। तो सबसे आसान तरीका यही है Stars और प्लैनेट्स का पता लगाने का क्या है कि जो Stars हैं वो चमकते हैं लेकिन प्लैनेट्स चमकते नहीं हैं, ठीक है। और जो प्लैनेट्स होता है keep changing their positions with respect to the stars. मतलब देखो क्या है, इसका एक सिंपल सी चीज है, हमारे आसमान में बहुत सारे Stars होते हैं, बहुत सारे Stars होते हैं, आपको पता है बहुत सारे Stars होते हैं, और साथ-साथ में प्लेनेट भी हैं हमारे आसमान में। तो देखो Stars क्या होता है आपको पता है, Stars के बीच की जो डिस्टेंस होती है ना वो कभी भी कम नहीं होती। ऐसा नहीं है कि ये स्टार ये दोनों पास-पास में है तो एक स्टार यहीं पर रह जाए और एक स्टार मूव करके कहीं दूसरी जगह चला जाए, ऐसा नहीं होता है। इनके बीच की डिस्टेंस सेम होती है। लेकिन अगर आप प्लैनेट्स और Stars के बीच की डिस्टेंस देखोगे तो तुम देखोगे कि कभी ये स्टार और प्लैनेट्स पास-पास में है तो कभी ये स्टार और प्लेनेट बहुत ज्यादा दूर है। इसका मतलब ये है प्लेनेट स्टार के रिस्पेक्ट में अपना पोजीशन चेंज करता है, ठीक है, समझ में आया। और planet has a definite path in which it revolves around the sun. बहुत ही सिंपल भाषा में यहाँ पे बताया गया है कि भैया हर प्लेनेट का अपना एक रास्ता होता है जिस रास्ते पर चलकर वह सन के चारों चक्कर लगाता है। मैंने अभी आपको बताया है कुछ देर पहले। और इसी रास्ते को हम क्या कहते हैं? ऑर्बिट कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑर्बिट कहते हैं। अब देखो एक और नया टर्म आ गया है, पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन। क्या होता है? The time taken by a planet to complete one revolution. जैसे देखो रिवोल्यूशन का मतलब पता है बेटा आपको, जैसे देखो ये आपका घर है और अगर आप यहाँ घर के सामने खड़े हुए हो, यहाँ पर अगर आप घूम के चारों ओर से अपने घर का चक्कर लगा लेते हो तो इस चीज को हम कहते हैं कि भैया रिवोल्यूशन कर लिया तुमने। क्या कर लिया तुमने? तुमने रिवोल्यूशन कर लिया, ठीक है। अब देखो पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन क्या होता है, जितना समय आपको अपने घर का चक्कर लगाने में लगा है उतने टाइम को हम पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन कहते हैं। अभी देखो Solar System के टाइम से समझो, देखो अगर ये हमारा अर्थ है, अर्थ इस सन के चारों चक्कर लगाने में कितना दिन लग, लगाता है, कितना दिन लगाता है आपको पता है ना बेटा, 366 डेज, तीन सौ छियासठ दिन लगता है इस अर्थ को सन के चारों चक्कर लगाने में। और इस टाइम को हम क्या कहते हैं, इस टाइम को हम पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन का नाम देते हैं, पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन। समझ में आया कि मतलब रिवोल्यूशन करने में कितना समय लगा। अब देखो हर प्लेनेट ना अलग अलग टाइम लेती है सन के चारों चक्कर लगाने में। चलो इसको डिटेल में मैं आपको बताता हूं। The period, the period of revolution increases as the distance of the planet increases from the sun. कह रहा है कि भैया देखो ये सन है, मैंने बोला ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। सन देखो सबसे सन के सबसे ज्यादा करीब कौन है? मरकरी है। मरकरी के बाद कौन सा है? वीनस है। फिर क्या है? अर्थ है। फिर क्या है? मार्स है। ऐसे ही तो है ना प्लैनेट्स। अब देखो मरकरी सन के सबसे पास है, इसलिए इसे बहुत कम टाइम लगता है सन के चक्कर लगाने में। ठीक है, कितने दिन लगते हैं पता है आपको? 88 डेज, लगभग 88 डेज लगते हैं, 88 दिन लगते हैं मरकरी को सन का पूरा चक्कर लगाने में। और अर्थ को, अर्थ को कितना दिन लगता है बेटा? आपको पता है अर्थ सन के चारों चक्कर लगा लेती है कितने दिन में? 366 डेज में, 366 दिन में। अब अगर हम नेपच्यून की बात करें, नेपच्यून सन से सबसे दूर है, तो नेपच्यून कितने दिन लगाता है सन के चारों चक्कर लगाने में? भैया तुम बिलीव नहीं करोगे, 165 साल, 158 इयर्स नेपच्यून लेता है अपने रास्ते से चलकर सन के चारों चक्कर को लगाने में। समझ में आया? तो भैया जितना बड़ा डिस्टेंस रहेगा उतना ज्यादा पीरियड ऑफ टाइम होगा, मतलब उतना ज्यादा टाइम लगेगा चक्कर लगाने में। देखो अर्थ को कम टाइम लगता है, एक साल में अर्थ अपना रिवोल्यूशन पूरा कर लेता है, मरकरी तो अपना रिवोल्यूशन 88 डेज में ही पूरा कर लेता है। लेकिन देखो जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ रही है, नेपच्यून 165 साल लगा देता है सन के चारों चक्कर लगाने में। समझ में आया? बिल्कुल समझ में आया। बूझो क्या कह रहा है? बूझो कह रहा है कि I wonder why the planets do not collide while revolving around the sun. हमने देखा कि भैया अलग-अलग प्लैनेट्स सन के चारों चक्कर लगा रहे हैं। हमारे पास 8 प्लैनेट्स है टोटल, और टोटल 8 प्लैनेट्स सन के चारों चक्कर लगाते हैं। जो पास में है वो थोड़ा पहले लगा लेता है और जो सन से दूर में है उसे ज्यादा टाइम लगता है एक चक्कर लगाने में। इतना हमने समझा। अब देखो, अब, अब ये बूझो सोच रहा है कि ये जो प्लैनेट्स हैं वो एक दूसरे से टकरा क्यों नहीं जाते, वो ऐसे घूमते घूमते, जैसे फॉर एग्जांपल ये सन है, ये सन है, ये मरकरी है और मान लो ये अर्थ है, ठीक है, ये मरकरी अपने चारों चक्कर लगा रहा है और अर्थ भी अपने चारों चक्कर लगा रहा है, ठीक है। कहीं ऐसा क्यों नहीं होता कि ये अर्थ जाकर इस इस मरकरी से जाके भिड़ जाए, कोलाइड कर जाए? क्यों नहीं होता है ऐसा? तो ऐसा इसलिए नहीं होता है। चलो अच्छा, अभी मैं तुमको ज्यादा अच्छे से समझाता हूं प्रैक्टिकल करके। एक्टिविटी नंबर 17.9, इस एक्टिविटी में है क्या, गो आउट, बाहर जाओ प्लेग्राउंड में, आप जहां खेलने जाते हो ना, ग्राउंड होगा बड़ा सा, उस ग्राउंड में जाओ और अपने चार पांच दोस्तों को साथ ले जाओ। क्या करना है वहां पर, ग्राउंड में पहुंचने के बाद draw circle of radius 1 metre, 1.8 metre, 2.5 metre and 3.8 metre. मतलब आपको क्या करना है, जैसे ही ग्राउंड पर पहुंचते हो ना, एक तो छोटा सर्कल बना दो, इसका रेडियस कितना होना चाहिए, इसका रेडियस होना चाहिए 1 मीटर। कितना, 1 मीटर। एक दूसरा सर्कल बनाओ, इसका रेडियस होना चाहिए 1.8 मीटर। भैया रेडियस तुम कहां से मेजर करोगे, रेडियस का मतलब क्या होता है, ये जहां ये सेंटर है, जो बीच का पॉइंट है, वहां से लेकर जहां पर सर्कल खींचनी है हमें, उतनी दूर की कितनी डिस्टेंस है, उसी को हम रेडियस कहते हैं। पता है ना आपको। चलो तो सबसे पहला आप 1 मीटर का रेडियस लेके पूरा गोला लगा लो, फिर 1.8 मीटर का रेडियस लेके पूरा गोला लगा लो, फिर और बड़ा कर दो, इस बार तुम ले लो 2.5 मीटर का रेडियस, 2.5 मीटर का रेडियस लेके एक बड़ा सा गोला बना दो, फिर उससे भी बड़ा एक गोला बनाना है आपको, इसकी रेडियस होनी चाहिए 3.8 मीटर। आप स्केल लेके, स्केल जो आती है ना वो आ, मतलब कपड़े उपड़े मेजर करने के लिए जो लंबी सी फीता आती है, आपकी मम्मी के पास होगा, उनसे ले लेना और ऐसे ऐसे मेजर करके चार पांच गोले बना देना, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ask one of your friends, अपने दोस्त को कहो कि, अपने एक दोस्त को कहो कि बीच में आके खड़ा हो जाए, और ये जो दोस्त होगा वो सन का काम करेगा। ये देखो बिल्कुल सन की तरह, ठीक है। अब क्या है, और योर अदर फोर फ्रेंड्स, आपके और जो भी बाकी चार दोस्त हैं उनको अलग-अलग सर्कल्स पर खड़े कर दो। एक को कह दो भैया तुम मरकरी हो, एक को कह दो तुम वीनस हो, तुम थोड़ा दूर हो, ठीक है। एक को कह दो भैया तुम अर्थ हो, तुम तीसरे नंबर पर आते हो, फिर चौथे नंबर पर मार्स सबसे दूर। अब अगर ये अपने अपने सर्कल पर चलेंगे तो क्या ये एक दूसरे से लड़ जाएंगे? क्या ये एक दूसरे से कहीं किसी पॉइंट पर आकर मिल जाएंगे? कभी नहीं होगा ऐसा। क्यों? क्योंकि ये, अ, मरकरी अपने ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है यहां से लेके यहां तक, वीनस अपने ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है यहां से लेके यहां तक। ये लोग कभी भी कोलाइड नहीं होंगे। बिल्कुल ऐसे ही हमारा Solar System होता है, बिल्कुल ऐसे ही हमारा Solar System होता है। Solar System के सारे प्लैनेट्स बिल्कुल ऐसे ही घूमते हैं, गोल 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 गोल, और इसलिए वो कोलाइड नहीं करते। समझ में आया? हमने ये एक्टिविटी तो देख ली, इस एक्टिविटी से हमने क्या सीखा ये भी हमने देख लिया। अब आगे पढ़ते हैं कि besides revolving around the sun A planet also rotates on its own axis. हमें ये पता है कि जितने भी प्लैनेट्स हैं वो सन के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, ये आपको पता है। जैसे हमारा अर्थ है, अर्थ भी सन के चारों ओर ऐसे घूम के आता है, तब हम कहते हैं कि अर्थ ने अपना एक रिवोल्यूशन पूरा किया। समझ गए? रिवोल्यूशन का मतलब क्या होता है? सन के एक चक्कर लगाना। और रोटेशन का मतलब क्या होता है? रोटेशन बिल्कुल अर्थ हमारा ऐसे करता है जैसे लट्टू, लट्टू देख रहे हो, ये फॉर एग्जांपल हमारा अर्थ है, मान लो अर्थ की ये जो बीच वाला डंडा होता है ना, इसको हम एक्सिस कहते हैं। अर्थ अपने एक्सिस पर ही ऐसे गोल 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 घूमता रहता है और इस चीज को हम रोटेशन का नाम देते हैं। क्या कहते हैं? हमने कहते हैं कि अर्थ अपना रोटेट कर रहा है, रोटेशन का नाम देते हैं। अब देखो आपको पता है कि अर्थ अपना एक रोटेशन एक दिन में पूरा करता है, 24 घंटे में पूरा करता है, ठीक है। और वहीं पर अर्थ अपना रिवोल्यूशन कितने दिन में पूरा करता है? एक साल में, 1 ईयर में, ठीक है। तो रोटेशन और रिवोल्यूशन में आपको फर्क समझ में आ गया होगा। रिवोल्यूशन का मतलब सन के चारों चक्कर लगाना, रोटेशन का मतलब अपनी ही एक्सिस या अपनी ही जगह पर खड़े रहकर चार चक्कर लगा लेना, ठीक है, समझ में आया। अब देखो एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि the time taken by a planet to complete one rotation is called period of rotation. That means कि सन के चक्कर लगाने में अर्थ को जितना समय लगता है, समय को हम कहते हैं पीरियड। आपको पता है ना, तो किस चीज का पीरियड है ये? पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन है। मतलब अर्थ हमारा सन के चारों चक्कर कितने टाइम में लगाता है, इसे हम पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन कहते हैं। और अर्थ खुद अपनी एक्सिस पर कितने टाइम में घूमता है, इसे हम पीरियड ऑफ रोटेशन कहते हैं। पीरियड ऑफ रोटेशन, रोटेशन, समझ में आया? पीरियड ऑफ रोटेशन कहते हैं। अब देखो पीरियड ऑफ रोटेशन का डेफिनेशन यहां पर लिखी गई है, the time taken by a planet, एक ग्रह, एक प्लेनेट के द्वारा जितना टाइम लिया जाता है एक रोटेशन को कंप्लीट करने में, इसी टाइम को हम पीरियड ऑफ रोटेशन का नाम देते हैं। अब आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं, कोई कंफ्यूजन तो नहीं होगी ना? आई थिंक नहीं होनी चाहिए। अगर कोई कंफ्यूजन है बेटा तो please drop in comment section. Got it? Okay, so हमने ये देख लिया, some planets are known to have moons, satellites revolving round them. अब देखो बहुत सारे प्लैनेट्स हैं, जैसे हमारा अर्थ है, अर्थ है, अर्थ के अगल बगल हमारा एक मून है ना, मून चंद्रमा, वो ऐसे अर्थ के चारों चक्कर लगाता है। और मून जो है हमारा, वो हम इसे सैटेलाइट भी कहते हैं। क्या कहते हैं?
सैटेलाइट? तो एक्चुअली सैटेलाइट होता क्या है? एनी सेलेस्टियल बॉडी, कोई भी स्पेस की चीज है, कोई भी स्पेस आसमान में पाई जाने वाली कोई भी चीज जो किसी दूसरे चीज के गोल गोल घूमती है, ऐसे ऑब्जेक्ट को हम सैटेलाइट का नाम देते हैं। जैसे मून, हमारा मून अर्थ के चारों चक्कर गोल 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 घूम के लगाती है ना, तो इसलिए मून हमारा क्या है? नेचुरल सैटेलाइट है। क्या है? नेचुरल सैटेलाइट। जैसे हमारे अर्थ के पास तो केवल एक ही मून है, बट जुपिटर, जुपिटर एक ऐसा प्लेनेट है ना जिसके पास तीन तीन मून है, ठीक है। तो ये जुपिटर के ये तीन सैटेलाइट्स हो गए। गॉट इट? अभी आपको पता चल गया होगा कि सैटेलाइट्स किसे कहते हैं। जो चीज किसी दूसरे चीज के अगल-बगल घूमती है उसे हम सैटेलाइट्स कहते हैं। बट शर्त यह है कि सैटेलाइट्स उन्हीं चीजों को कहते हैं जो आसमान में पाई जाती है, ठीक है। अब पहली क्या कहती है? पहली कहती है कि the earth revolves around the sun. हमें पता है कि जो अर्थ है, जैसे देखो अर्थ, हमें पता है कि अर्थ ये सन के चारों चक्कर ऐसे गोल गोल घूम के लगाता है। अब क्या है कि does it make earth a satellite of the sun? इसका मतलब ये होना चाहिए कि अगर कोई भी चीज, फॉर एग्जांपल ये सन है और सन के चारों चक्कर ये हमारा अर्थ लगाता है, तो क्या अर्थ सन का सैटेलाइट हुआ? बिल्कुल हुआ, सन का सैटेलाइट अर्थ हुआ, बट हम इसे सैटेलाइट नहीं कहेंगे। क्या कहेंगे हम इसे? देखो, the earth can be said to be a satellite of the sun. हम कह सकते हैं कि जो अर्थ है हमारा वो सन का सैटेलाइट का काम कर रहा है। क्यों? क्योंकि अर्थ सन के चारों चक्कर लगाती है, ठीक है, हम ऐसा कह सकते हैं। लेकिन generally we call it a planet of the sun. लेकिन आमतौर पर अगर कोई भी चीज सन के अगल-बगल घूमती है तो उस चीज को हम प्लेनेट कहते हैं। तो भैया सैटेलाइट किसे कहते हैं? अभी तो आपने कहा कि कोई भी चीज आसमान में हो, उसके अगल-बगल कोई दूसरी चीज घूम रही हो तो उसे हम सैटेलाइट कहेंगे। लेकिन भैया आप अर्थ को सन का सैटेलाइट क्यों नहीं कहते? हम इसे इसलिए नहीं कहते क्योंकि हमने इसको एक दूसरा नाम दिया है, हमने प्लैनेट्स कहा है। अर्थ भी हमारा सन के चारों चक्कर लगाती है, इसलिए अर्थ भी क्या है, सन का एक प्लैनेट है। गॉट इट? मतलब सन के अगल-बगल कोई चीज अगर चक्कर लगा रही है तो वो सैटेलाइट नहीं कहलाएगी, वो प्लैनेट कहलाएगी। हम सैटेलाइट किन किन चीजों के लिए यूज करते हैं? We use the term satellite for the bodies revolving around the planets. अभी क्लियर हुआ? क्या हुआ कि केवल अगर कोई प्लेनेट है, हमारे पास nine planets, sorry eight planets हैं, आपको पता होगा बेटा, अगर इन आठ प्लैनेट्स के अगल-बगल कोई भी चीज चक्कर लगाती है तब हम इस चीज को सैटेलाइट का नाम देंगे।
ठीक है, सैटेलाइट कोई दूसरी चीज नहीं होती, केवल प्लैनेट्स के चारों चक्कर लगाने वाली चीज को ही हम सैटेलाइट कहते हैं और सन के चारों चक्कर लगाने वाली चीज को हम प्लैनेट कहते हैं। अभी आपको क्लियर डिफरेंस हो गया होगा कि प्लैनेट किसे कहते हैं और सैटेलाइट किसे कहते हैं। ठीक है, देखो moon is a satellite of the earth. जैसे अर्थ हमारा एक प्लेनेट है और मून एक ऐसी चीज है जो अर्थ के चारों चक्कर लगाती है, इसलिए मून हमारा अर्थ का सैटेलाइट है, नेचुरल सैटेलाइट है, ये आपको पता भी होगा। There are many man made satellites revolving around the earth. आपको पता है कि बहुत सारे मैन मेड हम इंसानों द्वारा बनाया गया भी सैटेलाइट है, जैसे आर्यभट्ट हो गया, अपोलो हो गया, ये सब सैटेलाइट्स हैं। ये सब हमारे प्लैनेट्स के अगल-बगल घूमकर वहां के बारे में पता लगाती है। मरकरी, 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 मरकरी को हम हिंदी में बुध कहते हैं। अब हम, आपको पता है कि अगर हिंदू धर्म के अनुसार अगर आपको पता होगा तो बहुत सारे ग्रह होते हैं, नौ ग्रह होते हैं। हम नवरात्रि में इन नौ ग्रह की पूजा भी करते हैं। उनमें से जो हमारे सन के सबसे करीब वाला प्लेनेट है, जिसको हम इंग्लिश में मरकरी कहते हैं ना, उसको हम हिंदी में बुध ग्रह कहते हैं। क्या कहते हैं? बुध ग्रह। ठीक है, the planet Mercury is nearest to the sun. आपको पता है कि सन के सबसे ज्यादा करीब कौन सा प्लेनेट है, वो है मरकरी। ये सबसे छोटा प्लेनेट है हमारे Solar System का। आपको पता होगा कि मरकरी के पहले सबसे छोटा जो प्लेनेट था वो था प्लूटो, बट प्लूटो तो अब हमारे Solar System में है नहीं। हमारे Solar System में अब केवल एट प्लैनेट्स हैं। इन आठों प्लैनेट्स में से सबसे छोटा प्लैनेट कौन सा है? मरकरी। अभी अगर आपको जीके के लिए कोई पूछे smallest planet of solar system, तो क्या कहोगे? मरकरी। जो बुध ग्रह है वो Solar System का सबसे छोटा प्लेनेट माना जाता है। Got it? Because Mercury is very close to the sun. अब इसका एक रीजन ये भी हो सकता है कि मरकरी सन के बहुत ज्यादा पास है, इसलिए शायद ये छोटा है। छोटा क्यों है? क्योंकि मतलब वो जल्दी से अपना रिवोल्यूशन पूरा कर लेता है, जल्दी से वो सन के चारों चक्कर लगा लेता है, इसलिए हम इसको छोटा मानते हैं। It is very difficult to observe it. अब देखो, सन की इतनी ज्यादा लाइट और सीधा मरकरी पर पड़ती है, इसलिए बहुत डिफिकल्ट होता है, बहुत कठिन होता है कि इतनी ज्यादा सन की लाइट में आप मरकरी प्लेनेट को देख पाओ। आप खुले आंखों से तो बिल्कुल नहीं देख पाओगे। As most of the time it is hidden in the glare of the sun. जैसे मैंने बताया कि सूरज की इतनी ज्यादा चमक होती है कि ये हमारा मरकरी बेचारा पता ही नहीं चलता कि ये कहां पर है। However it can be observed just before sunrise.
और just after sunset near the horizon. Horizon क्या होता है? देखो आपको पता है हमारा जो पूरा आसमान है वो लगता है इधर से निकला है और इधर आकर खत्म हो गया है, ठीक है। तो जहां पर फॉर एग्जांपल सन है हमारा, सन, सन निकलता है इधर से और घूम के इधर जाकर एंड हो जाता है, ऐसा ही तो होता है ना। तो ये जो एंड वाली जगह है इसी को हम हॉरिजन कहते हैं। अब अगर आप सूरज निकलने के पहले या सूरज निकलने के बाद देखोगे ना, तब आपको ये मरकरी जो प्लेनेट है वो दिख सकता है, वो आपको दिख जाएगा। So it is visible only at places where trees और buildings do not obstruct the view of the horizon. Mercury has no satellite of its own. अब देखो सिंपल सी बात है कि जब हमारा मरकरी हमें कहां देखने को मिलेगा, एकदम जो आसमान, आपको पता होगा यार, अब आप, आप फॉर एग्जांपल यहां से देखते हो तो आपको लगेगा कि कुछ दूर जाने के बाद हमारी ये जो आसमान है वो नीचे जाकर खत्म हो गया है। आपको ऐसा भी लगता होगा, लगता होगा ना, बिल्कुल बिल्कुल सही लगता है आपको। और इस जगह को हम हॉरिजन का नाम देते हैं। क्या कहते हैं? हॉरिजन का नाम देते हैं, ठीक है। अब हॉरिजन आपको कहां पर दिखेगा? अगर आपके शहर में बहुत बड़ी-बड़ी बिल्डिंग नहीं है, अगर आपके शहर में बहुत बड़े-बड़े पेड़ नहीं है, तब आपको हॉरिजन दिख जाएगा। ऐसा ज्यादातर गांव में ही देखने को मिलता है, विलेजेस में देखने को मिलता है, ठीक है। तो आप गांव में ही जाकर मरकरी को देख पाओगे। एक और इंपॉर्टेंट चीज मरकरी के बारे में ये बताई गई है कि मरकरी का कोई अपना सैटेलाइट नहीं होता। जैसे अर्थ के पास अपना एक सैटेलाइट है मून, वैसे मरकरी के पास कोई सैटेलाइट नहीं होता है, ठीक है। अभी हम आपको बताते हैं कि कौन-कौन से प्लेनेट के पास अपना सैटेलाइट है। सबसे पहले मरकरी के पास तो अपना सैटेलाइट नहीं है। मरकरी के बारे में अगर कोई आपको बताने के लिए बोले तो आप कहोगे कि जो मरकरी है वो हमारे सन के सबसे करीब है, पहली चीज। ये सबसे छोटा है Solar System में। दूसरी चीज, ये छोटा क्यों है? क्योंकि मरकरी सन के बहुत ज्यादा पास है। तीसरी चीज, मरकरी को हम कहां देख सकते हैं? ऑब्जर्व्ड जस्ट बिफोर सनराइज और जस्ट आफ्टर सनसेट। जब सूरज उगने वाला होता है या जब सूरज डूब जाता है, तभी हम जहां पर सूरज डूबता है अगर वहां पर ध्यान से देखें ना, तो हमें वहां पर मरकरी प्लेनेट दिख जाएगा, ठीक है। इसलिए आपको बताया जाता है कि अगर आपके शहर में बहुत बड़ी-बड़ी बिल्डिंग है और अगर आप यहां पर हो तो आप कैसे देखोगे हॉरिजन को, आप नहीं देख पाओगे। इसलिए अगर आप गांव से देखते हो तो मरकरी को आप बहुत आसानी से देख पाओगे, कोई दिक्कत तो नहीं है। Now our next second nearest planet to the sun is Venus.
Which planet? Venus. Venus को हम हिंदी में शुक्र भी कहते हैं। आइए इनके बारे में जान लेते हैं कि भैया वीनस प्लैनेट क्या होता है, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि Venus is Earth's nearest planetary neighbour. जो वीनस है ना हमारा, अर्थ से सबसे नजदीक वाला प्लैनेट है। ये जो वीनस है वो अर्थ से सबसे ज्यादा नजदीक है। It is the brightest planet in the sky. अगर आप अपने आसमान में देखोगे तो आपको अगर कोई प्लैनेट जो सबसे ज्यादा चमकदार दिखेगा तो वो है वीनस। वीनस सबसे ज्यादा चमकदार प्लेनेट होता है हमारे Solar System का। कभी-कभी क्या होता है कि Venus appears in the eastern sky before sunrise. कभी-कभी ये वीनस हमारे पूर्वी दिशा में, ईस्ट वाले हिस्से में जहां से सन निकलता है, सनराइज के पहले हम देख सकते हैं वीनस को। और कभी-कभी जब सूर्य अस्त हो जाता है, जब सनसेट हो जाता है, उसके बाद वेस्टर्न वाले पार्ट में हम वीनस को देख सकते हैं। इसका मतलब यह है कि मरकरी के जैसा वीनस भी सूर्य उदय के पहले और सूर्य अस्त के बाद हमें दिखाई देता है। समझ में आया? Therefore it is often called a morning और अ इवनिंग स्टार। यही रीजन है, यही कारण है कि कभी-कभी हम इस वीनस को मॉर्निंग का स्टार कहते हैं या इवनिंग का स्टार कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये मॉर्निंग में सूरज के उगने से पहले दिखाई देता है या शाम को सूरज के उगने के बाद दिखाई देता है। क्योंकि ये स्टार तो है नहीं, है तो ये प्लेनेट ही, बट फिर भी हम इसे स्टार कहते हैं, मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार। कोई आपसे पूछे कि which planet is known as the morning और इवनिंग स्टार, तो तुम क्या बोलोगे? Venus is that planet which is known as morning और इवनिंग स्टार। अब देखो, आपको कहा गया है कि try to locate Venus in the night sky. अगर आपको बोल दिया जाए कि आप अपने आसमान में वीनस को ढूंढो, ये जो शुक्र ग्रह है, जो ये वीनस प्लेनेट है, इसको अगर तुम्हें आसमान में ढूंढने के लिए बोल दिया जाए तो क्या तुम ढूंढ पाओगे? चलो मैं आपकी मदद करता हूं कि आप वीनस को आसमान में कब देख सकते हो और कहां देख सकते हो। देखो, बट उसके पहले थोड़ा सा जान लेते हैं कि वीनस के पास कोई अपना मून नहीं होता, मतलब वीनस का कोई नेचुरल सैटेलाइट नहीं होता। मरकरी के जैसे वीनस का भी कोई अपना सैटेलाइट नहीं है। Rotation of Venus on its axis is somewhat unusual. अब देखो, हमने बोला कि अगर कोई भी चीज, अगर कोई भी चीज अपने जगह पर ही खड़े रहकर घूमती है तो उसको हम रोटेशन का नाम देते हैं, ये आपको पता है। जैसे अर्थ भी हमारा अपनी ही एक्सिस पर रोटेट करता है, अपने ही डंडे पर ऐसे गोल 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 घूमता है। बिल्कुल ऐसे ही वीनस भी अपने एक्सिस पर रोटेट करता है, बट थोड़ा सा अलग तरीके से। ये जो वीनस है ये ईस्ट डायरेक्शन से वेस्ट डायरेक्शन में रोटेट करता है और वहीं पर हमारा जो अर्थ है वो वेस्ट डायरेक्शन से ईस्ट डायरेक्शन में रोटेट करता है। तो ये एक मेजर डिफरेंस है कि जो वीनस है वो ईस्ट से वेस्ट रोटेट करता है और वहीं पर जो अर्थ है वो वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में रोटेट करता है। आई होप आपको यहां तक समझ में आ गया होगा। चलिए आगे पढ़ते हैं। यहां पर एक एक्टिविटी दी गई है। इस एक्टिविटी में आपको यह बताया गया है कि how you can locate Venus in sky. आप आसमान में वीनस को कब देखते हो, कहां देखते हो, ये यहां पर बताया गया है। सबसे पहले तो आपको अगर वीनस देखना हो तो आप इंटरनेट पर देखो, आप इंटरनेट पर जाओ, सर्च करो वीनस स्टार या Venus planet in the sky, तो आपको इमेज आ जाएगी, खुल के आ जाएगी। आप वहां पे देख सकते हो कि हमारा ये वीनस प्लेनेट दिखता कैसे है। अब देखो, वीनस इतना ज्यादा चमकदार होता है कि तुम आसानी से पहचान लोगे, रिकॉग्नाइज कर लोगे, वीनस के ब्राइटनेस से तुम उसे पहचान जाओगे। याद रखो, जो हमारा वीनस है ना, वो कभी भी आसमान में, ऊंचे आसमान में नहीं दिखाई देता। ऊंचे आसमान में मतलब कभी भी तुमको आसमान के बीचों बीच ये वीनस दिखाई नहीं देगा। तुम्हें वीनस कहां दिखाई देगा? तुम्हें जहां से सूरज निकलता है या जहां पर सूरज अस्त होता है, सेट होता है, वहीं पर तुमको ये वीनस दिखाई देगा। कब दिखाई देगा? एक दो घंटे पहले, सनराइज के एक दो घंटे पहले या सनसेट के एक दो घंटे बाद आप इस वीनस प्लेनेट को आसमान में देख सकते हो। समझ में आया? अब ये पहली क्या बोल रही है? पहली बोल रही है कि does it mean that on Venus the sun would rise in the west and set in the east. इसका मतलब ये होता है कि अगर कोई इंसान वीनस, वीनस जो ये ग्रह है, वीनस प्लेनेट पर चला जाए, तब उसे जो ये सन दिखाई देगा ना, हमको पता है जो हमारा सन है वो अर्थ पर कैसा दिखाई देता है, ईस्ट से निकलता है और वेस्ट पर जाकर सेट हो जाता है। लेकिन अगर कोई इंसान वीनस पर जाके देखेगा ना, तो उसे दिखाई देगा कि ये जो सन है वो वेस्ट डायरेक्शन से निकल रहा है और ईस्ट डायरेक्शन में सेट हो जा रहा है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो वीनस है हमारा वो ईस्ट से वेस्ट डायरेक्शन में रोटेट करता है, मतलब उसे सारी चीज उल्टी दिखाई देगी, सन भी उसे उल्टा दिखाई देगा, वेस्ट से ईस्ट की तरफ रोटेट करता हुआ ये सन इसे दिखाई देगा। अब देखो आगे यहां पर कहा गया है कि अगर तुम्हें कभी चांस मिले ना तो तुम वीनस को टेलीस्कोप से देखो। तुम क्या देखोगे? तुम देखोगे कि वीनस भी अलग-अलग अपना चेहरा दिखाता है। जैसे हमने मून के बारे में पढ़ा था ना, हमने मून के बारे में पढ़ा था कि कभी मून हमारा आधा दिखाई देता है, कभी मून हमारा पूरा दिखाई देता है। इसको हम फेजेस ऑफ मून कहते हैं। क्या कहते हैं? फेजेस ऑफ मून। बिल्कुल ऐसे ही अगर हम वीनस को भी टेलीस्कोप से देखें ना, तो वीनस हमारा कभी थोड़ा कटा हुआ दिखाई देगा, कभी थोड़ा ज्यादा दिखाई देगा, कभी आधा, कभी पूरा वीनस दिखाई देगा। ये फेजेस ऑफ मून की तरह ही वीनस भी अपना अलग-अलग फेज दिखाता है। समझ में आया? जैसे आप अपनी धरती से देखते हो तो आपको चांद कभी पूरा दिखाई देता है, कभी आधा दिखाई देता है। बिल्कुल ऐसे ही अगर आप धरती से टेलीस्कोप लगाकर देखोगे ना, तो तुम देखोगे वीनस भी कुछ मून के तरीके से ही है, वीनस भी अपना अलग-अलग चेहरा दिखाई देता है। So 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 the most important planet in our solar system is earth, पृथ्वी। जिस गोले पर हम रहते हैं इस गोले को हम पृथ्वी या अर्थ कहते हैं। अब देखो अर्थ के बारे में तो आपको बहुत ज्यादा कुछ पता होगा, बाकी चीजें मैं बता देता हूं आपको। देखो ये जो अर्थ है ना, ये हमारे Solar System का एकमात्र ऐसा प्लेनेट है जहां पर जिंदगी पाई जाती है, जहां पर तुम्हें मनुष्य देखने को मिलेंगे। मतलब, अ, पीके मूवी देखी है आपने? पीके में आपको, अ, आपने देखा होगा कि आमिर खान दूसरे गोले से आया है, दूसरे गोले पर दूसरे प्लेनेट पर रहता था, आमिर खान वहां से धरती पर आया था। लेकिन ऐसा होता नहीं है रियल लाइफ में। रियल लाइफ में केवल अर्थ ही एक ऐसा प्लेनेट है जहां पर जिंदगी एग्जिस्ट करती है, जहां पर मनुष्य पाए जाते हैं। ठीक है, समझ में आया? अब ऐसा क्यों होता है, केवल अर्थ पर ही लाइफ पॉसिबल क्यों है? क्योंकि हमारे अर्थ का ना जो इन्वायरमेंटल कंडीशन है, हमारे अर्थ का जो वातावरण है ना, वो थोड़ा स्पेशल है, जिसकी वजह से यहां पर लोग जिंदा रह सकते हैं, लोग यहां पर मनुष्य पाए जाते हैं केवल इस वजह से क्योंकि अर्थ का जो वातावरण है वो बाकी प्लैनेट्स से काफी अलग है। कैसे अलग है देखो, पढ़ लेते हैं कि these include just the right distance from the sun so that it has the right temperature range. देखो होता क्या है कि हमारा जो अर्थ है ना वो सन से, सूरज से प्रॉपर डिस्टेंस पर है, एग्जैक्ट उतनी ही दूरी पर है जितनी दूरी पर अर्थ को रहना चाहिए। मतलब जो हमारा सन है, सन से सबसे नियरेस्ट प्लेनेट मरकरी है, मरकरी पर बहुत ज्यादा गर्मी रहती है। उसके बाद हमारा सन के बाद वीनस आता है, ठीक है, उसके बाद अर्थ आता है। अब ये अर्थ है ना, अर्थ सन से ना ज्यादा बहुत दूर है ना बहुत ज्यादा पास है, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारे अर्थ का जो टेम्परेचर है वो मेंटेन रहता है। हमारे अर्थ पर ना ज्यादा बहुत ज्यादा गर्मी और ना बहुत ज्यादा ठंडी पड़ती है। ठीक है, तो सबसे बड़ा कारण ये है कि सन से हमारा अर्थ प्रॉपर डिस्टेंस पर है, जिसकी वजह से ना हमारे अर्थ पर ज्यादा गर्मी पड़ती है ना बहुत ज्यादा ठंडी पड़ती है। अब और भी कुछ रीजंस हैं जिसकी वजह से हमारे अर्थ पर लाइफ पॉसिबल है। वो रीजन ये है कि हमारे धरती पर केवल हमारी धरती ही, हमारा अर्थ ही केवल एक ऐसा प्लेनेट है जहां पर वाटर पाया जाता है। आपको पता है पानी मनुष्य के जिंदा रहने के लिए बहुत जरूरी है, इसलिए धरती केवल एक ऐसा प्लेनेट है जहां पर पानी पाया जाता है, और अगर धरती पर पानी पाया जाता है तो लोग भी यहां पर जिंदा रह सकते हैं। किसी और प्लेनेट पर वाटर नहीं पाया जाता है। वाटर के साथ-साथ हमारा जो एटमॉस्फेयर है जिसमें आपको अलग-अलग गैसेस, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड मिलते हैं, जो हमारे अर्थ पर लाइफ को बैलेंस करते हैं। हम ऑक्सीजन लेते हैं, हम इंसान ऑक्सीजन लेते हैं, पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। तो इससे क्या होता है, हमारे अर्थ का जो एटमॉस्फेयर है ना वो मेंटेन रहता है। अब इसके अलावा एक और कारण है कि अब ब्लैंकेट ऑफ ओजोन, आपको पता है कि हमारा ये जो अर्थ है, हमारा जो ये अर्थ है, अर्थ के चारों ओर ना एक लेयर है, एक परत है। इस परत को हम ओजोन लेयर का नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं? ओजोन लेयर। ये ओजोन लेयर क्या काम करता है? अगर सन से कोई खतरनाक किरण हमारे धरती पर आ रही है तो ये ओजोन लेयर उन हार्मफुल रेस को अंदर नहीं आने देता है। तो ये एक और बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से अर्थ पर जीना मुमकिन हो पाया है, अर्थ पर लाइफ पॉसिबल हो पाई है। अगर ओजोन लेयर ना होता तो तुम सोचो क्या होता। ओजोन लेयर ना होता तो डायरेक्ट सन की लाइट हमारे अर्थ पर पड़ती, जिससे अर्थ में बहुत ज्यादा गर्मी बढ़ जाती, लोग जिंदा नहीं रह पाते। ठीक है, we must take special care to protect our environment so that life on earth is not disturb. आज हम क्या करने लगे हैं, आज हम एसी का यूज करते हैं, फ्रिज का यूज करते हैं। ये जो एसी और फ्रिज से निकलने वाली गैसेस है ना, ये ओजोन लेयर को जाकर होल कर देती हैं, ओजोन लेयर में छेद कर देती हैं, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, अब ओजोन लेयर में हमारे बहुत बड़ा सा होल हो गया है, जिसकी वजह से सन की जो रेस है वो डायरेक्ट अर्थ पर पड़ रही है और इसी वजह से लोगों को स्किन कैंसर जैसी बीमारियां हो रही हैं। क्या हो रही हैं? स्किन कैंसर जैसी बीमारियां हो रही हैं। तो भैया हमें अपने इन्वायरमेंट को बचा कर रखना चाहिए, क्योंकि भगवान हमारे ऊपर मेहरबान है, बाकी किसी और प्लेनेट के ऊपर मेहरबान नहीं है। अर्थ पर ही मनुष्य पाए जाते हैं, अर्थ पर ही मम्मी पापा भाई बहन पाए जाते हैं। अगर अर्थ का ये स्पेशल इन्वायरमेंटल कंडीशन ना होता तो ये अर्थ पर भी जीना मुमकिन नहीं होता। ठीक है, देखो आगे पढ़ लेते हैं। आगे कह रहा है कि from space the earth appears blue green due to the reflection of light from water and land mass on its surface. अब ये कह रहा है कि जो हमारा अर्थ है ना, अगर हम उसे स्पेस से देखें, अगर हम अर्थ को अंतरिक्ष से जाके देखें ना, तो अर्थ हमारा कुछ ब्लू ग्रीन कलर का दिखाई देता है। ऐसा क्यों दिखाई देता है? क्योंकि आपको पता है हमारे धरती पर बहुत ज्यादा पानी है और अगर लाइट पानी पर रिफ्लेक्ट होकर हमें दिखाई देता है तो हमें ब्लू और ग्रीन कलर का दिखाई देता है। इसलिए हम अंतरिक्ष से जब देखते हैं तो हमें ये पूरा प्लेनेट ब्लू प्लेनेट या ग्रीन प्लेनेट दिखाई देता है। ठीक है, समझ में आया? कोई दिक्कत तो नहीं है। देखो, the axis of rotation of the earth is not perpendicular to the plane of its orbit. ये कह रहा है कि जैसे देखो, आपको पता है कि अर्थ हमारा एक एक्सिस पर रोटेट करता है, एक डंडे पर रोटेट करता है, लेकिन ये जो डंडा है ना, ये बिल्कुल एकदम सीधा नहीं है, ये थोड़ा सा टेढ़ा है।
थोड़ा सा टेढ़ा है और ऐसे ही टेढ़ा है कि हमारा अर्थ इसी, इसी टेढ़े एक्सिस पर घूमता रहता है। और यही रीजन है कि हमारे अर्थ पर अलग-अलग मौसम होते हैं। हमारे अर्थ पर ठंडी, गर्मी, बरसात क्यों होती है? केवल इसी रीजन से कि हमारे जो अर्थ का एक्सिस है वो थोड़ा सा टिल्टेड है, वो थोड़ा सा क्या है, टेढ़ा है। ठीक है, समझ में आया? Earth has only one moon. आपको पता है हमारी धरती से केवल हमें एक ही चांद दिखाई देता है। अब देखो, अब यहां पर टकलू बूझो, टकलू बूझो बहुत इंटरेस्टिंग है। ये बोलता है कि बूझो बोल रहा है कि भैया, मैंने बोला बोलो बूझो, बोल रहा है कि भैया अगर मैं तेरह साल का हूं और अगर मैं अर्थ पर रहता हूं, वैसे तो हम सभी अर्थ पर रहते हैं, मान लो ये सन है, ठीक है, ये कह रहा है कि बूझो भैया अगर मैं तेरह साल का हूं तो मैं अब तक सन के कितने चक्कर लगा चुका हूं। तो आपको पता है बेटा कि अर्थ एक साल में सन के एक चक्कर लगाता है, जिसको हम एक रिवोल्यूशन का नाम देते हैं, पता है आपको। तो जब बूझो तेरह साल का है तो ये अब तक तेरह चक्कर लगा चुका है सन का, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा है, आप जितने साल के हो, जैसे मैं इक्कीस साल का हूं तो मैंने इक्कीस बार सन का चक्कर लगा लिया है अर्थ में बैठकर, ठीक है। तो ये थोड़ी सी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जो आपको जानना ही जानना चाहिए बेटा। मंगल ग्रह, मंगल ग्रह, अब देखो ये एक ऐसा प्लेनेट है ना, मार्स हमारा, ये क्या है कि लोग मंगल ग्रह के बारे में बहुत ज्यादा खोजबीन कर रहे हैं कि शायद मंगल ग्रह पर भी जीवन पॉसिबल है, शायद मंगल ग्रह पर भी मनुष्य जिंदा रह सकते हैं। इसकी खोज अभी भी हमारी जो नासा है वो कर रही है। नासा आपको पता है ना, अमेरिकन स्पेस एजेंसी है जो स्पेस के बारे में पता लगाती है। तो आजकल नासा क्या कर रही है, वो मंगल ग्रह पर जीवन ढूंढने की कोशिश कर रही है। देख लेते हैं मंगल ग्रह क्या है। द नेक्स्ट प्लेनेट, हमारे अर्थ के बाद जो सन का सबसे नियरेस्ट प्लेनेट है वो है कौन सा प्लेनेट है, वो है मार्स, मंगल ग्रह। आपको पता है सन के बाद सबसे पहला ग्रह कौन सा है, मरकरी है, फिर कौन सा है, वीनस है, फिर कौन सा है, अर्थ है, फिर कौन सा है, मार्स है, ठीक है, फिर कौन सा है, मार्स है। तो समझ गए इतना। अब देखो कह रहा है कि मंगल ग्रह है, ये जो मार्स है ये हमारा पहला ऐसा प्लेनेट है जो अर्थ के ऑर्बिट के बाहर पाया जाता है। मतलब आपको पता होना चाहिए बेटा कि सिंपल सी चीज है, ये फॉर एग्जांपल सन है और मान लो ये मरकरी है, ये वीनस है, ये अर्थ है, आपको पता है कि मरकरी अपने रास्ते पर चलती है, वीनस अपने रास्ते पर चलता है और अर्थ अपने रास्ते पर चलता है। आपको ये पता है? बिल्कुल पता होगा। ये अर्थ जो है ना, अर्थ का इतना बड़ा गोला है, इतना बड़ा ऑर्बिट है कि अर्थ के ऑर्बिट के अंदर वीनस का भी ऑर्बिट आता है और मरकरी का भी ऑर्बिट आता है। लेकिन जो मार्स का ऑर्बिट है वो अर्थ के ऑर्बिट से भी बड़ा है। इसीलिए ये कहा गया है कि हमारा मार्स एक ऐसा फर्स्ट प्लेनेट है जो अर्थ के ऑर्बिट से बाहर पाया जाता है। ठीक है, it appears slightly reddish and therefore it is also called the red planet. ये जो हमारा मार्स है ना, ये हमें स्पेस से देखने में लाल कलर का दिखता है, हल्का रेड कलर का दिखता है। इस वजह से हम मंगल ग्रह को ना रेड प्लेनेट का भी नाम देते हैं। ठीक है, समझ में आया? मार्स के पास अपना दो छोटा-छोटा नेचुरल सैटेलाइट है, या कह लो कि मार्स के पास अपना दो स्मॉल मून है। ठीक है, जैसे हमारे अर्थ पर केवल एक मून है, वैसे ऐसे ही मंगल ग्रह पर दो मून है, दो नेचुरल सैटेलाइट्स हैं। तो भैया this is all about this part. हम फोर्थ पार्ट के साथ जल्द मिलेंगे। Fourth part will be the last part of this particular chapter. इस चैप्टर के जो बाकी ग्रह रह गए हैं, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून, और उसके बाद एस्टेरॉइड्स के बारे में हम पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट पार्ट में, फिर हम कॉमेट्स पढ़ेंगे। तो भाई नेक्स्ट पार्ट भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो पहली वीडियोस की तरह ही प्यार दीजिए वीडियो को, ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।